हेलो फ्रेंड्स, मैं मनोज, आप देख रहे हैं technical manoj tv. आज के इस वीडियो में आपको नागपुर मंडल में रद्द रहने वाली मेमू पैसेंजर ट्रेनें और दिल्ली एनसीआर में शुरू होने जा रही लोकल ट्रेनों के बारे में एक अपडेट देने जा रहे हैं। अगर आप भी इन सभी ट्रेनों के चलने का इंतजार कर रहे हैं तो ये जानकारी आपके काम की साबित होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, भारतीय रेलवे नागपुर मंडल में मेगा ब्लॉक की वजह से इस रूट से जाने वाली बहत्तर ट्रेनों को रद्द कर दिया है और दिल्ली एनसीआर में अट्ठाईस मेमू ट्रेनों को फिर से चलाने का फैसला किया है। ये कौन कौन सी लोकल ट्रेनें चलने वाली हैं और किस किस रूट की ट्रेनें कैंसिल रहने वाली है, क्या कुछ इसके बारे में कंप्लीट जानकारी देने जा रहे हैं, तो प्लीज इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए और चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, भारतीय रेलवे कोरोना काल से बंद पड़े लोकल ट्रेनों को फिर से चलाने जा रहा है। इन ट्रेनों के चलने से वहां के दैनिक यात्रियों की यात्रा में सहूलियत मिलेगी। इन चलने वाली ट्रेनों में पहले नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या zero four three five one five two पुरानी दिल्ली से हिसार को जाने वाली मेमू ट्रेन एक सितंबर से चलेगी। दूसरे नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या zero four nine six nine पुरानी दिल्ली से भिवानी को जाने वाली लोकल ट्रेन दो सितंबर से चलेगी। तीसरे नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या zero four nine eight two Jind से पुरानी दिल्ली को जाने वाली लोकल मेमू ट्रेन एक सितंबर से चलेगी। चौथे नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या zero four nine five one Ghaziabad से नई दिल्ली को जाने वाली लोकल मेमू ट्रेन एक सितंबर से चलेगी। पांचवें नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या zero four nine zero eight नई दिल्ली से अलीगढ़ को जाने वाली लोकल ट्रेन एक सितंबर से चलेगी। तो दोस्तों, इस तरह से ये सभी ट्रेनें चलने वाली हैं। इन सभी ट्रेनों की लिस्ट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, भारतीय रेलवे नागपुर मंडल में नॉन इंटरलॉकिंग के कार्य की वजह से मेगा ब्लॉक लिया है, जिससे इस रूट से जाने वाली ट्रेनें कैंसिल रहेगी। इन कैंसिल रहने वाली ट्रेनों में पहले नंबर की ट्रेन है zero eight seven four three Gondia से इतवारी को जाने वाली मेमो ट्रेन नौ अगस्त से चौदह अगस्त तक रद्द रहेगी। दूसरे नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या zero eight two six seven Raipur से इतवारी को जाने वाली स्पेशल ट्रेन नौ अगस्त से तेरह अगस्त तक रद्द रहेगी। तीसरे नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या zero eight seven five six Itwari से रामटेक को जाने वाली मेमो ट्रेन नौ से चौदह अगस्त तक रद्द रहेगी। चौथे नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या one eight two three nine Korba से इतवारी को जाने वाली लोकल ट्रेन तेरह अगस्त तक रद्द रहेगी। पांचवें नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या one eight two four zero Itwari से बिलासपुर को जाने वाली मेमू ट्रेन तेरह अगस्त तक रद्द रहेगी। छठे नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या one two eight five five Itwari से बिलासपुर को जाने वाली इंटरसिटी एक्सप्रेस ट्रेन चौदह अगस्त तक रद्द रहेगी। तो दोस्तों, इस तरह से ये सभी ट्रेनें रद्द रहने वाली हैं। इन सभी ट्रेनों की लिस्ट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप देख सकते हैं। आशा करता हूं दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। रेलवे की सभी अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।